हेलो इवरिबन, नाइन की क्लास हम सुरू करते हैं, मैथ की क्लास जो हम लोग पढ़ रहे थे, कोर्शन नोमर तीन तक हो गया था, ठीक है, कई लोगों ने भेजा था, और दो ही तिल लोगों ने भेजा था, ज्यादा लोगों ने वीडियो देखा ही नहीं, या फिर सवाल कि कीजिया, ठीक है, चौथा कोशन हमारा फैक्टर, अब हम कैसे फैक्टर करते हैं, आज ये सिखेंगे, ठीक है, दो कोशन मैं बताता हूँ, दो कोशन आप अपने से करेंगे, अभी, हाँ, अब देखिए, एक चीज़ याद रखेंगे, अगर द्वी घाती बहुपदे, तो उसका फैक्टर अलग तरह से होता है, और त्री घाती का अलग तरह से फैक्टर होता है, पहला जो चौथा कोशन है, उसमें सारे द्वी घाती दिये हुए है, उसमें है, बारे एक्स स्क्वार, पहला कोशन क्या है, चौथे का पहला है, ठीक है, बारे एक्स स्क्वार, माइ लिए एक ऐसा कोई बहुपद है तो इसमें a b c है अगर देखिए तो यहां पे x2 का कोफिसेंट a है यहां पे x2 का कोफिसेंट बारे मतलब a बराबर क्या है बारे है b का जो value है वो minus 7 है और c का value क्या है plus 1 है ठीक है तो आपको a b c की value मिल जारी है तो हमको क्या करना होगा सबसे पहले एक गुड़े c करना है क्या करना है एक गुड़े c करना है तो हम एक गुड़े c करके किनारे दिखेंगे तो 12 गुड़े 1 कितना गया बारे आ गया और फिर हम b पर नज़र रखेंगे सिर्फ 2 पर नज़र रखना है एक a गुड़े c पर और एक b पर नज़र रखना है तो b बराबर क्या है यहाँ पर माइनस 7 माइनस हटना दीजिए सिर्फ 7 को याद रखें ठीक है और फिर यहाँ पर यहाँ पर यह वाला सिंबल प्लस है अब हमको करना क्या है अब हमको ऐसी संख्याएं ऐसी दो संख्याएं ढोणनी है कि जिसको गुड़ा करने पर बारे आ जाए और जोड़ने तो सूचिये खुड़ा करने पर जाए गुड़ा करने पर साथ ओआ जाए लोगर्ने सब्सक्राइब इसका गुड़ा करेंगे तो वही चीज़ें फ़ाइ और जोड़ने या घटाने पर अगाने हमा वृगर्स एथ्ट फिस minus 7 ठीक है minus की बात नहीं करेंगे सिर्फ 7 की बात करेंगे तो 7 आ जाए तो ऐसी कोंसे संग क्या है 4 और 3 देखिए 4 x 3 गुड़ा करेंगे तो क्या आ जाएगा 12 और 4 4 प्लस 3 करेंगे तो 7 आ जाएगा हो जागा तो बस आपको करना यह है कि इसी साथ को उसी तरह से बदलना है हमको कुछ नहीं करना बस यहां 7 है तो माइनस साथ है माइनस आगे लगा देंगे और साथ को क्या लिख सकते है 4 प्लस 3 लिखी सकते हैं बाकी चीज़ा ऐसे रहने दीजिए फिर अगला क्या है आगे हम करेंगे इसी का गूड़ा करेंगे बारे एकस फसक्वाइब अब यहां क्या है एकस है तो माइनस फूर्स और एकस यहाँ है यहां पर 4x है यहां पर 12x square है तो 4x common दिख रहा है तो 4x common ले लिए तो यहां जागा 3x minus 4x common ले ले तो बचेगा 1 यहां पर कुछ common दिख रहा है कुछ common नहीं दिख रहा है तो यहां पर हम minus 1 common ले ले क्या ले माइनस 1 common ले क्योंकि हमको अंदर यही बचाना है तो बचिएगा क्या, 3x minus 1, plus 1 था, तो आगे minus हो गया, यह minus था, तो minus हो गया, अब दिखे, 3x minus 1 सब में common दिख रहा है, और 4x minus 1 सब में common दिख रहा है, हमारा factor हो गया, ठीक है, इसी तरह से एक और question दिख लेते हैं, question number 3 is, 6x square, 6x square, plus 5x, minus 6, ठीक है, 6x square, plus 5x minus 6, इसका factor हम तो करना है, अगर आपको नहीं समझ में आगे, तो 2-3 बार आप देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आजाएगा, और हम कुछ work देंगे, आप कर दिएगा, 3 घाती, आज से 2 घाती का बताएंगे, 3 घाती का कल बताएंगे, तो कि वो थोड़ा सा यहां पर 6 से square, plus 5x minus 6, अब यहां क्या करना है, सबसे पहले, a into c किया जाए, तो 6 से 6 है, 6 into 6 केतना होगा, 36, इसको लिखना नहीं होता, यह किनारे आप कर लिए, मन में कर लिए, यहां मन करें मां कर लिए, और b क्या है हमारा, 5 है, तो अब देखिए, यहां पर minus है, यहां पर plus था, तो हम देख रहे थे, जोडने पर b आना चाहिए, अब यहां minus है, मतलब घटाने पर 5 आना चाहिए, और गुड़ा करने पर कितना आना चाहिए, 36 आना चाहिए, तो 36 और 5 कैसे होगा, तो कौन से ऐसी दो संख्या है, कि अब गुड़ा कीजिए, तो 36 आ जाए, और घटाने पर 5 आजाए, बताइए, सूचिए पहले इसको, तो 9 और 4 है ना, 9 और 4, कितना हो जाएगा, 36, और घटाने पर 9 में से 4 घटाएंगे, तो क्या जाएगा, 5, तो आपको यही करना है, 5 को किसमें बदलना है, 9 माइनस 4 में बदलना है, तो 6 से 6 स्कार, प्लस 9 माइनस 4 और यहां पर आजागा यह, माइनस 6, 5, 4 क्या लिख दें, 9 माइनस 4, 9 में से 4 कटाएंगे, तो 5 ही आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, अब यहां पर आप क्या कर लेंगे, 6 स्कार, अब यहां प्लस है, और इसका मुल्टिप्लाइ करेंगे, एक से एक बार इसमें, एक प्लस हैं, तो यहां प्लस ही, तो यहां माइनस 2 कामन दिक्क हरा है, क्योंकि यहां प्लस है, तो यहां प्लस है, तो क्या जैगा? 2x-3, दोनों में, सॉरी, प्लस 3, यह माइनस कॉमन ले लिया है, हाँ, तो अब यह दोनों में देखे, 2x-3 यहां भी है, 2x-3 यहां भी है, यानि कि 2x-3 अब कॉमन ले लेंगे, 2x-3, बस कॉमन लेना आपको आजागा, तो यह आराम जाजागा, 3x-2, समझ में आया, यह यहा अब क्या आना चाहिए, और बी को ही जोडने या घटाने वाले में चेंज करना है, तो दोनों कोशन आप करिए, देखिए, पहले नोट करेंगे, और फिर से ध्यान से देखिएगा, अगर नहीं आएगा, कुछ कोशन इसमें, 2x-3 यहां दिये हुए हैं, कुछ कोशन हम यह कुछ कोशन हम बेज देंगे, उसका आपको ग्रंखन करना होगा, ठीक है, तो आज ही क्लास बस छोटी सी है, इतनी ही रहेगी, जाद आपको नहीं करना है, थैंक्यू